महेंद्र सिंह जुड़े हैं वापस। महेंद्र, अपनी बात रखिए यदि आप सुन पा रहे हैं इस बार।
जी सर, आपको सर बहुत बहुत सबसे पहले धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आप हम जैसे बेरोजगारों का मुद्दा उठाते हैं। सर मैं एक आंकड़ा पेश कर एक आंकड़ा पेश करना चाहता हूँ आपके समक्ष कि फरवरी 2020 में टोटल बेरोजगार लगभग 34 लाख थे ओवरऑल पूरे देश के अंदर,
जी। करिए साहब। हम्म। क्या कह रहे हैं?
जिसमें से
दोबारा बोलिए, दोबारा बोलिए, क्या कह रहे हैं?
फरवरी 2020 में सर पूरे देश के अंदर टोटल 34 लाख युवा बेरोजगार थे अपने।
कहाँ से आंकड़ा ले आए?
उत्तर
फर्जी आंकड़ा ले आए क्या भैया?
उत्तर उत्तर प्रदेश की बात कर रहे हैं सर जी।
अभी तो पूरे देश में कह रहे थे, अब उत्तर प्रदेश में आ गए।
नहीं, उत्तर प्रदेश की बता रहे हैं, उत्तर प्रदेश की श्रीमान जी।
हाँ।
तो ये जो आंकड़ा पेश कर भारतीय एजेंसी है एक, उसके अनुसार बता रहे हैं सर श्रीमान जी आपको कि C M I N I E central for monitoring Indian.
चलिए आप बहुत देर से जुड़े हैं इसलिए ये सारे आंकड़ों पे चर्चा हो गई है। आप अपना मुद्दा बताइए, ये इस पे आंकड़ों पे चर्चा हो, मुद्दे पे आइए।
जी सर, मुद्दा मुद्दा श्रीमान जी यही है कि सरकार, हम हम लोग सभी प्रशिक्षु यही चाहते हैं कि सरकार जल्द से जल्द एक बड़ी भर्ती लाए, ताकि जितने भी हम लोग TET C.T.E.T पास प्रशिक्षु बैठे हुए हैं उनको एक बड़ी भर्ती के थ्रू रोजगार मिले, हम सब जाके शिक्षक बने और अपने कर्तव्य को पूरा करें।
जी, कर्तव्य को पूरा करें। चलिए, मैं समझता हूं जिस तरह से आप लोग प्रयास कर रहे हैं और जिस तरह से आ, लगातार आप लोग अपनी आवाज को उठा रहे हैं, रखते आ रहे हैं, मैं समझता हूं इसका हल जल्दी निकलेगा। लेकिन कहा जाता है ना कि माँ भी कई बार बच्चे को तब तक दूध नहीं पिलाती जब तक बच्चा रोता नहीं है। तो आप लोगों ने मुझे लगता है रोना शुरू कर दिया है, अपनी नौकरी, अपना अधिकार मांगना शुरू कर दिया है और जल्द ही हम इसके नतीजे भी देखेंगे, सार्थक रिजल्ट निकलेंगे। आप लोग अपनी तैयारियां करते रहें, समय मत खराब करें, समय का उपयोग करें, सदुपयोग करें, अपनी स्किल्स को बढ़ाते रहें। और जिस तरह से अभी लिख रहे थे नितिन की गांव जाने का मन नहीं करता है सर जी, सब पूछते हैं कब बनोगे मास्टर, मैं कहता हूं आप वहां जाइए और मास्टर की बात भी करिए, बताइए कि जब चीजें निकलेंगी, हल होगा, तब हम तभी बनेंगे, उससे पहले हम कैसे बन सकते हैं। लेकिन साथ के साथ और आप क्या कर रहे हैं वो भी बताएं, इसके अलावा भी क्या बेहतर किया जा सकता है उसके ऊपर भी देखें। संदीप कुमार यादव, शिक्षित बेरोजगारों को वर्तमान सरकार अपने में, अपने जुमले में जकड़ कर रखी है। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, जुमले ही जुमले चल रहे हैं और कुछ नहीं है। जुमले आप अगर नौकरी दे नहीं सकते हैं तो चुनाव आने से पहले जुमले इतने क्यों करते हैं, इतने वादे क्यों किए जाते हैं। 2014 में प्रधानमंत्री बनने से पहले नरेंद्र मोदी जी ने कहा कि हम 2 करोड़ नौकरियां प्रतिवर्ष देंगे। आज देख लीजिए 7 वर्ष होने को हैं, क्या 2 करोड़ नौकरियां मिली?
बिहार में जाके 19 लाख रोजगार की बात करी, बट बिहार में भी क्या स्थिति है? स्थितियां सारे प्रदेश में भयावह हैं, चाहे वो राजस्थान हो, चाहे वो गुजरात हो, चाहे वो मध्य प्रदेश हो, चाहे वो पश्चिम बंगाल हो, कोई सा भी राज्य हो, अछूता नहीं है। सभी सरकारों से यही मांग है कि नौकरियां, रोजगार, जो भी आपके पास अच्छी व्यवस्था हो सकती है वो युवकों को ऑफर करिए, बताइए। सिर्फ विज्ञापन कर देने से, विज्ञापन दे देने से या नौकरियां निकाल देने से, जिस तरह से अभी वीडियो की भर्ती आपको पता ही है 3 साल बाद उसको रद्द कर दी गई, यानी कि आपने परीक्षा भी ले ली, सब कुछ कर लिया, रिजल्ट भी घोषित कर दिया, उसके बाद रद्द कर दी। यानी कि ये जो युवकों के इमोशन से, उनके भविष्य से जो खिलवाड़ करती है सरकार, उससे बाज आए, क्योंकि अन्यथा सरकारें ज्यादा लंबी समय तक एक पार्टी की रह नहीं पाती हैं। ये हम सब देखते आए हैं। हर बार सरकारें जब बदलती हैं, कोई 5 साल रह जाती, कोई 10 साल रह जाती, हो सकता है कोई 15 साल रह जाए, लेकिन अगर आप देखें जब से भारत आजाद हुआ है, किसी भी एक पार्टी की सरकार लंबे समय तक कोई चली नहीं है। मैक्सिमम से मैक्सिमम 3 टर्म, इससे ज्यादा नहीं चलती हैं। तो सरकारों को समझना चाहिए, यदि आप अच्छा काम करेंगे तो जनता आपको चुनेगी। जुमलों से पेट नहीं भरता, जुमले ज्यादा दिन टिके नहीं रहते, क्योंकि कहा जाता है झूठ के पांव नहीं होते। नमस्ते, हम फिर मिलेंगे शाम को 5 बजे अगले शनिवार को। भारी संख्या में जुड़ें और लोगों तक ये मैसेज, ये संदेश पहुंचाएं कि हम इस प्लेटफॉर्म पे आपकी आवाज उठाते हैं। धन्यवाद।